फ्रेंड्स, मैं आज आम का कलम दिखा रही हूँ। पाँच छः आम का मैं कलम बांधी थी, वो सारे सक्सेस हो गए हैं, उसी सबको दिखाऊँगी। तो चलिए देखते हैं। मेरा घर में जो बड़ा प्लांट है मालदा आम का, उसी में से मैं कलम बांधी हूँ और ये सारे सक्सेस हो गया है। और देखिए कितने अच्छे से इसमें रूट निकाला है। मैं अभी खोल के आप लोगों को दिखाऊंगी। और मैं छोटी छोटी ब्रांच में की थी, जो थोड़े से काले काले दिख रहे थे, जो शाखा उसी में की थी, बिल्कुल जो हरा था उसमें नहीं की थी। चार महीना पहले मैं इसमें कलम बांधी थी इस सब में, और चार महीना बाद इसमें कितने अच्छे से रूट आए हैं आप लोग देख ही सकते हैं। काला रंग का है, हल्का लाल लाल दिख रहा है। लीची का, कड़ी पत्ता का और आम का, कमरख का, स्टार फ्रूट, ये सब का रूट थोड़े काले और लाल में होते हैं। ये सब कलम बांधने का वीडियो मैं आप लोगों को नहीं दिखा पा रही हूँ क्योंकि मेरे से ही डिलीट हो गया था वीडियो। तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो हिबिस्कस का या आम का कलम बांधी होंगी उसी का मैं ये लिंक डाल दूँगी, आप लोग उसको देख के सेम उसी तरीक़ा से बांधे तो इसी तरह से आपको रिजल्ट मिलेगी, रूट ऐसी ही बनेगी। लेकिन आम का जो जड़ आती है कलम में बहुत दिन बाद आती है। मैं चार महीना बाद इसको काटी हूँ, तोड़ के लाई हूँ। और मैं इसको पूरे गर्मी का मौसम जब अप्रैल महीना चल रहा था तब बांधी थी कोकोपीट से, और ऊपर मैं थोड़े खुला रखी थी, उसी से मैं पानी देती थी पाइप से। प्लांट बहुत ऊपर था, बड़ा वाला प्लांट में बांधी थी। दो महीना तो काफ़ी धूप था, मुझे पानी देना पड़ा। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, अभी जुलाई का महीना चल रहा है, अभी भी आप लोग कलम बांध सकते हैं। तो मैं जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूँगी, आप लोग देख के अभी बांधे। जुलाई अगस्त तक बारिश का मौसम रहेगी, उसके बाद फिर ठंडा का सीज़न आ जाएगा। ठंडे के मौसम में उतना पानी की मांग नहीं होती है, फिर भी आप सात दिन आठ दिन बाद बाद पानी डाल सकते हैं। डाल के आप जैसे जुलाई में बांधे, जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर तक आप इसको काट सकते हैं, उसमें अच्छे से रूट बन जाएंगे। और इसी तरह से आप अपने बड़े प्लांट से छोटा प्लांट बना पाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट आप ले सकते हैं कलम बना के। या तो आप छत पे रखना चाहते हैं तो किसी और का घर में प्लांट हो तो वहाँ से कलम बांध के मनपसंद जो आम मिले आपको तो आप कलम बांध के अपने घर में ला सकते हैं ऐसे इसी तरह से। तो देखिए मैं जो लाई थी काट के ये सब ब्रांच, तो जो इसके ऊपर थे टहनी सब उसको तोड़ दी थी। इसको लगाने का तैयारी इस तरह करें आप, इसके जो पत्ते हैं, पत्ते टहनी सारे को काट दे, सिर्फ एक पत्ता रखे देखने के लिए प्लांट जिंदा है कि नहीं। देखिए मैं यहाँ से कलम की थी, सफ़ेद लकड़ी जहाँ से दिख रहा था वहाँ से मैं काट के हटा दी और जो ज़्यादा से ज़्यादा टहनी थे घना उसको हटा दी, क्योंकि टहनी का साथ जो लगा देंगे ज़्यादा ब्रांचेस के साथ पत्ते का साथ तो ये प्लांट लगेगा नहीं और हिलते डुलते भी रहेगा, उस वजह से भी नहीं लगेगा। और इस, इसको काट के ही लगाना चाहिए, काट के लगाने से प्लांट एक जगह रहती है, हिलती नहीं है।
और ज़्यादा रूट नहीं है इसमें, जो हम लोग कलम बांधे होंगे आप लोग या मैं बांधी हूँ जो, तो इसमें थोड़े से ही रूट होते हैं, तो ज़्यादा टहनी पत्ते रहेंगे तो ये खाना नहीं बना पाएगा। इसीलिए जितना हो सके आप काट दें, नोड एरिया रख ले, जहाँ से दिख रही होगी आँख के यहाँ से नया इसके अंकुरन हो सकते हैं, वहाँ से रख के आप काट दें। यहाँ से सड़न लग गई है, यहाँ से काट देती हूँ। और नीचे जो नोड एरिया है यहाँ से अंकुरन होंगे, इसके नए पत्ते आएंगे। और ऐसे जो देखिए ज़्यादा ब्रांच है बड़ा, तो इसको रखेंगे तो इतना एनर्जी ये प्लांट नहीं दे पाएगी, क्योंकि अभी थोड़े से ही इसमें रूट है और इतना रूट से इतना बड़ा प्लांट को ये खाना नहीं दे सकता जब तक ये तीन चार महीना का ना हो जाए। और, और एक वजह से आप काट सकते हैं कि जब प्लांट आप रिपोर्ट कर रहे हैं, इसको पॉटिंग कर रहे हैं, ज़्यादा पत्ता रहेगा इधर उधर इसके ब्रांचेस रहेंगे तो किसी में लग के ये हिल जाएंगे। जब हिल जाते हैं तो इसके जो रूट होते हैं जड़, जड़ भी हिल जाते हैं और ये प्लांट लगते नहीं है। इसीलिए काट के थोड़े से पत्ते एक दो रख के आप काट के इसको लगाएं, तभी ये प्लांट सक्सेस होंगे। अभी जुलाई का मौसम बहुत बरसात का मौसम है, ज़्यादा बारिश होती है, तो अगर आप अभी बांध देंगे तो आपको अक्टूबर नवंबर तक ऐसे कलम मिल जाएगी। जैसे मैं देखिए बनाई हूँ, मैं कोकोपीट से बांधी हूँ, आप लोग मिट्टी से भी बांध सकते हैं, लेकिन कोकोपीट से बांधने से इसमें ज़्यादा नमी बनी रहती है। तो जब मैं गर्मी का मौसम में बांधी थी अप्रैल महीना में, तभी ये पानी इसको पकड़ के रखती थी। मैं देती थी छः दिन पाँच दिन बाद बाद पानी। तो कोकोपीट में ज़्यादा नमी रहती है, इसीलिए बांधना चाहिए कोकोपीट से। मिट्टी से भी कर सकते हैं अगर आपके हाथ के पहुंच के पास हो, आप जहां दो दिन एक दिन बाद पानी दे पाए मिट्टी में। मतलब जो आप टहनी में कर रहे हैं, कलम बांध रहे हैं, वो आपके हाथ के पास हो, आप डेली हाथ से पानी दे सकते हैं दो दिन एक दिन पर, तभी आप मिट्टी से करें। नहीं तो अगर ऊपर में हो, ज़्यादा ऊपर में, तो आप ऐसे ही कोकोपीट से बांधें, तो इसमें आठ दिन दस दिन तक नमी बनी रहती है, तो कलम को सक्सेस होने का चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो आप लोग कोकोपीट या मिट्टी किसी से भी बांध सकते हैं, लेकिन उसमें नमी होनी चाहिए। इसीलिए मैं बता रही हूँ, आप लोग बरसात में बांधेंगे तो सबसे अच्छा है, या तो बरसात से पहले जो मई महीना का लास्ट आती है जून के आसपास, तब बांध लेंगे तो पूरे तीन महीना इसको अच्छे से पानी मिलेगी कलम को, तो ये ज़्यादा अच्छे से रूट निकालेगी और आपके कलम हंड्रेड परसेंट सक्सेस होगी। मैं इसको सादा मिट्टी में अभी लगा दे रही हूँ, सिर्फ सादा मिट्टी है और इसमें कुछ नहीं डाली हूँ। थोड़ी सी हल्दी पाउडर दे के मैं इसका जो पानी है, पानी डालना है इसमें पॉट में, ग्रो बैग में, तो हल्दी का पाउडर इसीलिए डाल रही हूँ। जहाँ पे रूट निकली है, कोकोपीट बांधे हैं, अगर आप टाइटली ना बांधे होंगे तो वहाँ पे चींटी लग जाती है कभी-कभी पॉट में या ऐसे ग्रो बैग में लगाने का बाद भी कभी-कभी चींटी आ जाती है रूट के पास। इसी वजह से आप जब कलम को पॉटिंग कर रहे हैं तो इसमें थोड़े से हल्दी का पाउडर मिला के आप इसको पानी डाल दें पॉट में या ग्रो बैग में, जिसमें भी लगा रहे हो। रूट के आसपास चींटी नहीं जाएगी, हल्दी से चींटी दूर रहती है तो आप लोग ज़रूर हल्दी का पानी घोल के डाल दें पॉटिंग के वक्त। और जो ये कलम सब है इसमें ज़्यादा मिट्टी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जब शुरू में लगा रहे हो कलम काट के छोटे से पॉट में या ग्रो बैग में करीब छः इंच आठ इंच के पॉट में आप लगा देते हैं या ग्रो बैग में और सादा मिट्टी में लगाते हैं तो ये आराम से ग्रो हो जाएगी। फिर आप क्या करें, तीन महीना बाद इसको थोड़े खाद वगैरह दे के फिर से रिपोर्ट कर देंगे तो ये प्लांट बड़ा बन जाएगी और आपके पास बड़ा प्लांट हो जाएगा। एक से दो साल बाद ही आप इसमें से फल ले सकते हैं। जब तीन महीना बाद आप इसको रिपोर्टिंग करें खाद वगैरह दे के तो करीब अठारह इंच का पॉट में आप रिपोर्टिंग कर दें तो ये अच्छे से बड़ी होगी और एक दो साल में ही आप फल ले सकते हैं कलम का प्लांट से। कलम करने का यही फ़ायदा है कि छोटे से प्लांट में आप फल ले सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक और शेयर भी कर दे। Bye, thank you.